नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। आप सभी का welcome है हमारे चैनल Astro Abhi Chaturvedi में। अभिषेक चौबे आज लेकर आया हूँ लव राशिफल। 1 मई से लेके 5 मई तक आपका समय कैसा रहने वाला है, हम आपको ये जानकारी गोचर के अनुसार साथ ही चंद्र राशि के आधार पर दे रहे हैं। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही वीडियो को लाइक कर लें। हम वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें, आपको ये जानकारी गोचर के अनुसार दी जा रही है। आप रियलिटी अगर जानना चाहो, कोई आपको छोड़ के गया है तो वो कब तक वापसी करेगा, करेगा या नहीं करेगा, आपको अपने पार्टनर का रियल चेहरा जानना हो, आपकी लाइफ में कोई नया पर्सन आया हो और वो भी बड़े बड़े वादे कर रहा है कि हम शादी करेंगे, ऐसा तो नहीं कि वो बाद में बदल जाए, या कोई आपको छोड़ के गया है तो वो वापसी करेगा, और करेगा तो कब तक करेगा, ये सब अगर आप क्लियरिटी जानना चाहो, अगर आप किसी रिश्ते को लेके बहुत परेशान हो, रो रहे हो आप, तो आप परेशान और रोना बंद कर दीजिए, क्योंकि आपको अब रियलिटी पता लगने वाली है। हम और लोगों की तरह आपको मिसगाइड नहीं करेंगे। लोग मुझे बताते रहते हैं, देखो मैं एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। रात्रि के 2 बज रहे हैं, मैं 2 बजे वीडियो बना रहा हूँ। मेरे पास दोपहर में टाइम नहीं था, दिन में टाइम नहीं था, मैं बिजी था। अभी 2 बजे, मैं 12 बजे कहीं से आया हूँ नाइट में, मैं जब ही से प्रयास कर रहा हूँ, तो हमने काफ़ी अध्ययन के बाद ये वीडियो मुझे लगा कि बनाना चाहिए मुझे, है ना। तो आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, बहुत सारे लोग मुझे शिकायतें कर रहे हैं, सर हमने बहुत सारे लोगों से कुंडलियाँ दिखवाई और किसी ने कुछ बताया, किसी ने कुछ बताया, किसी ने कहा हमारा पार्टनर 2 दिन में वापस आ जाएगा, किसी ने कहा एक दिन में वापस आ जाएगा, किसी ने कहा ये पूजा करवा लो, हमने पैसे दिए। भैया हमारे यहाँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। हम अगर आपकी कुंडली में योग है तो बता देंगे और नहीं है तो हम सीधे मना कर देंगे। सत्य सुनने की क्षमता रखते हो तब आप हमसे संपर्क करना, अन्यथा मत करना, ओके। और जितने लोगों ने संपर्क किया है, हजारों लोग हमसे कुंडलियाँ दिखवा चुके हैं। ऐसे ही नहीं हमारे यूट्यूब पे आज 45,000 सब्सक्राइबर हो गए हैं। हमारी कई वीडियो लाखों में गई हैं, ऐसे थोड़ी ना गई हैं। किसी वीडियो में बैड कमेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि हमने किसी को मिसगाइड नहीं किया है। जो सत्य है हमने वही बताया है, ओके। आप भी अगर सत्य सुनना चाहो तो सब पर्सनल संपर्क कर लेना। हमारे यहाँ फीस ज़रूर लगती है। देखो जो है अभी क्लियर बोले देता हूँ, नहीं तो बाद में आप कहोगे सर आपने कहा था वीडियो में कोई फीस नहीं लगती है। यहाँ पेड कंसल्टेंसी लिखिए और हमारे यहाँ शुल्क लगता है। अगर आप शुल्क पे कर सको तब आप हमारे पे इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कर देना, कॉल मत करना। कॉल से मुझे बड़ा डिस्टर्ब होता है, क्योंकि मेरे पास 300-400 कॉल आते रहते हैं, तो मोबाइल से मैं दूरी बना के रखता हूँ। जिसके अपॉइंटमेंट बुक होते हैं मैं उन्हीं से बात करता हूँ ओनली, ठीक है। चलिएगा हम मेन टॉपिक पे बात कर लेते हैं। ये 5 दिन किन राशियों के लिए खास रहने वाले हैं।
अगर आप मिथुन राशि के पर्सन हैं तो ये पाँच दिन आपके लिए भी बहुत ही खास और बहुत ही स्पेशल हैं। आपके एक्स पार्टनर के लिए बहुत ही अच्छे रहेंगे। आपका अगर कोई पार्टनर इन चार राशियों का था तो ये हंड्रेड परसेंट वापसी करने वाले हैं। और अगर आप सिंगल घूम रहे हो तो आपकी लाइफ में किसी की एंट्री होने वाली है। आप किसी को प्रपोज करना चाहते हो तो बेझिझक प्रपोज कर दीजिए, दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। अगर कुंडली में आपकी दिक्कत नहीं है तो आपका प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाएगा। पहली राशि का कोई पार्टनर आपको छोड़ के गया था तो वापसी करेगा मेष राशि का। दूसरी राशि जिस राशि को आप और हम कर्क राशि बोलते हैं, तीसरी राशि जिस राशि को तुला बोलते हैं, चौथी राशि मकर। ये चार राशियों की अगर आपके कोई एक्स पार्टनर रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट वापसी करने वाले हैं अगर कुंडली आपकी सही है तो। ठीक है, बात कर लेता हूँ दूसरी राशि जिनका भाग अच्छा होने वाला है, जिनकी लव लाइफ में बहुत मधुरता बढ़ने वाली है। इनके पार्टनर इनकी बहुत ज़्यादा केयर करेंगे, इनको बहुत ज़्यादा प्रेम देंगे। अगर आप सिंह राशि के पर्सन हैं, आपके लिए भी ये पाँच दिन बहुत ही खास हैं लव लाइफ में। आपको कोई छोड़ के गया था तो वो व्यक्ति पछताएगी, पछताएगा और वो व्यक्ति रिटर्न भी करेगा। ओके, बात कर लेते हैं तीसरी राशि जिनकी लव लाइफ में भी बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। इनके भी पार्टनर जो नो कांटेक्ट में है वो कांटेक्ट में आ जाएंगे। अगर आप वृश्चिक राशि के पर्सन हैं, आपके लिए भी ये पाँच दिन बहुत ही खास हैं 2023 के मई के स्टार्टिंग के। आपके अगर इन पांच राशियों के कोई पार्टनर रहे और ये नो कांटेक्ट में हो गए थे, चाहे एक साल पहले, मतलब कितना ही पुराना प्यार क्यों ना हो आपका, ये अब आपके कांटेक्ट में आ जाएगा। अगर आपके कोई पार्टनर की राशि वृषभ रही या फिर किसी की कर्क रही या फिर कन्या रही या फिर चौथी राशि जिस राशि को आप और हम धनु राशि बोलते हैं, पांचवी राशि कुंभ, ये पांच राशियों के एक्स पार्टनर आपके भी वापसी करने वाले हैं। अगर कुंडली रियली आपकी अच्छी है तो हंड्रेड परसेंट आपके साथ ऐसा ही होगा, दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती है। अब हम बात कर लेते हैं वह चौथी राशि कौन सी है जिनकी लव लाइफ में बहुत अच्छा होने वाला है। अगर आप मकर राशि के पर्सन हैं तो ये पाँच दिन आपके लिए भी भैया बहुत अच्छे हैं। आपका पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा प्यार देगा, मतलब बहुत ज़्यादा रोमांस करेगा आपके साथ। आप अगर लॉन्ग ड्राइव के लिए सोच रहे थे तो वो कहीं आपको लॉन्ग ड्राइव पे भी ले जा सकता है। आपके लव मैरिज के भी योग बन रहे हैं। अगर आप लव मैरिज करना चाहते हैं तो अपने फैमिली वालों से या सामने वाले के जो भी पार्टनर है उनकी फैमिली से आप बात कर सकते हो, आपकी बातें यहाँ पर वो लोग मान लेंगे। ठीक है, बात कर लेता हूँ पांचवी राशि जिनके लव लाइफ में अगर ये सिंगल घूम रहे थे और उनको कोई चीट करके गया था तो वो बंदा वापसी करेगा, किसी भी राशि का क्यों ना हो। और अगर आप सिंगल हैं तो आपकी लाइफ में कोई आने वाला है अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो। ठीक है, ये आपके लिए शुभ संकेत नज़र आ रहे हैं।
आज हमने आपको ये जानकारी गोचर के अनुसार दी है। आप रियलिटी अगर जानना चाहो तब आप हमसे पर्सनल संपर्क कर लेना, एक कॉन्टैक्ट नंबर आपके सामने है। आज हम आपको इतनी ही जानकारी देंगे। आप हमारे फीडबैक इंस्टाग्राम पर जाके पढ़ सकते हो या फिर यूट्यूब के कम्युनिटी में जाके चेक कर सकते हो। ठीक है, जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।